Hi friends, welcome back to my new video तो friends, आजके इस वीडियो में मैं आप लोगो बताऊंगा कार के कलच को, कार में जो कलच होता है उसको कैसे छोडे बहुत ही अजसान तरीके से बहुत ही धीरे धीरे कि हमारा गारी अराम से चले बहुत साही लोग जो सीखते हैं उनको कलच छोड़ने में बहुत दिक्कत होती है वो कभी अच्चानक से छोड़ देते हैं जिनके कराण गारी बार बार बंद होता है तो आज मैं आप सब को बताऊंगा कार की कलच को बहुती असान तरीके से छोड़ना रिलीज करना बहुती असान तरीके से इता हम धीरे-दीर छोड़ना है कार के कलच को तब ही आप अच्छे से कलच पकंट्रूल कर पराईएगा कलच को बहुत ही ही स्मूथली छोड़ पाईएगा और गारी को अच्छे से चला पाईएगा तो चलिए सुरू क yolदे नोग को बताते हैं कार के कलच को बहुत ही असान तरीके से छोड़ना तो देखिए दोस्तों अभी जो आप लोगों दिखाई दे रहा है तीन पैडल एस लेटर, ब्रेक और कलच इसी कलच को हमुझे अराम से इदम धीरे-धीरे छोड़ना है इदम धीरे-धीरे और कलच को अराम से ही छोड़ा जाता है इदम धीरे-धीरे ही छोड़ा जाता है अब अचानक से छोड़िएगा तो गारी बंध हो जाता है तो क्या करना है मुझे जब भी हम गारी को चालू करेंगे तो फर्स्ट गयर डाल लेंगे उसके बाद गारी को अर्न करके गारी को स्टार्ट करेंगे और यहां जो कलच आपको दिखाई दे रहा है यहां कलच इस कलच को इदम धीरे-धीरे छोड़ना इदम धीरे-धीरे छोड़ना इदम धीरे-धीरे जितना धीरे-धीरे हो सके उतना धीरे-धीरे इस कलच को पीछे के तरफ छोड़ना है, इस कलज को, अगर अचानक से इसको हम छोड़ते हैं, तो घारी जो है, करके बंद हो जाएगा, जिस तरह से हुक हुक की होता है, उस तरह से गारी बंद हो जाएगा, तो भाईयो इस कलज को मुझे अराम से छोड़ना है, एदम धीरे धीरे ही है मुझे कार चलाना सीखना है कलच को कंट्रोल करना सीखना है और कलच को बहुत ही असान तरीखे से छोड़ना सीखना है इसको अराम से छोड़ेंगे अराम से और जो लोग इस कलच को अराम से छोड़ना सीख गए हुए हैं वह समझे की कलच को बहुत अच्छा से समझ चुके हैं तो इसको हम एदम धीरे धीरे छोड़ेंगे एदम धीरे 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 जी तरह से अभी मैं छोड़ रहा हूं तभी गारी आराम से आगे तरह बढ़ेगा और कलच को इसी तरह से छोड़ा जाता है एदम धीरे धीरे छोड़ा जाता है, फास्ट में नहीं छोड़ा जाता है, कलच को एदम smoothly छोड़ा जाता है इस तरह से, तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया है, कलच को बहुती असान तरीके से छोड़ना, और जिस तरह से मैं बताया हूं, उस तरह से आप लोग भी यूज किजिएगा, जब भी गारी को स्टार्ट किजिएगा, तो कलच को इदम धीरे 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 छोड़ियेगा, जब तक हमारे गारी आगे बढ़ने न लगे, इदम धीरे दे छोड़ना है कलच को, इदम धीरे धीरे, इस तरह से मैं आप लोग को बताया तो दोस्तों वीडियो अची लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दिजेगा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजेगा और कमेंट के जरी जरूर बताएगा कि वीडियो कैसी अलगा तो मिलेंगे आप लोगों से फिर से किसी नेक्स वीडियो में तब तक के ल बाइब बाइब